Hello everyone, welcome back to ssc mathon. RRB NTPC group D के लिए है ये question, previous year time and work के question. A and B can complete a piece of work in 30 days, B and C in 20 days, while C and A in 15 days. If all of them work together, the time taken to completing the work. इसका फॉर्मूला क्या होता है? Two A B C by A B plus B C plus C A. लेकिन ऐसे हम लोग नहीं करेंगे। क्या करेंगे सर? ए प्लस बी एक साथ कितना दिन में करता है सर? 30 दिन में। बी प्लस सी एक साथ कितना दिन में करता है सर? 20 दिन में। सी प्लस ए एक साथ कितना दिन में करता है सर? 15 दिन में। इन सब का एलसीएम क्या हो जाएगा सर? 60 हो जाएगा। तो total unit of work, total unit of work हम लोग पकड़ लेते हैं 60। तो 30 दिन में ए प्लस बी करता है, मतलब एक दिन में कितना यूनिट काम करता है? तो तीस सौ सिक्सटी बटा तीस, मतलब 2 यूनिट काम करता है एक दिन में। बी प्लस सी 20 दिन में काम करता है, मतलब एक दिन में कितना करता है? 3 यूनिट। सी प्लस ए 15 दिन में करता है, मतलब एक यूनिट, एक दिन में कितना यूनिट करता है? 4 यूनिट ऑफ वर्क। तो unit of work per day, ये इसका फॉर्मेट है, ठीक है। अब देखो टोटल अगर तीनों को जोड़ दिया जाए तो क्या हो जाएगा? Two into A plus B plus C बराबर कितना रहा? 4 3 7 2 9, तो 9 यूनिट काम करता है total. A plus B plus C, A plus B plus C कितना यूनिट ऑफ काम करता है एक दिन में सर? नाइन बटा टू। अब 60 यूनिट ऑफ वर्क करेगा कितना दिन में? ये नाइन बटा two unit of work per day करता है, तो 60 यूनिट काम करेगा कितना दिन में? सिक्सटी बटा नाइन बटा टू, ऊपर टू उठ जा रहा है, तो तीन तीन नौ, तीन बीस साठ, तो बीस दो चालीस, चालीस बटा तीन, तीन तेरह उनचालीस, तेरह S to the power one by three day is the correct answer. Option number 4 is the correct answer. Okay sir, ये ssc-cgl prelims 2005 में आया हुआ क्वेश्चन है ये। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.